बता दें कि शाम पांच बजे तक औसतन सतहत्तर फीसदी से ज्यादा मतदान हुआ है। तो खैरागढ़ उपचुनाव से जुड़ी ये बड़ी खबर, शाम पांच बजे तक औसत सतहत्तर फीसदी से ज्यादा मतदान हुआ है। वोटिंग का समय समाप्त हो चुका है। सिर्फ लाइनों में जो लोग खड़े हैं, जो कतारों में लोग खड़े हैं, वो ही अब अपने मताधिकार का इस्तेमाल कर पाएंगे। नक्सल प्रभावित साल्हेवारा में सबसे ज्यादा मतदान हुआ है। गंडई छुई खदान इलाके में भी बहत्तर फीसदी तक मतदान हुआ है। खैरागढ़ जालबांध में भी पैंसठ फीसदी से ज्यादा मतदान हुआ है। तो मतदान जिस तरह से हुआ है ये बताता है कि कितना ज्यादा मतदान को लेकर उत्साह था, बदलाव को लेकर उत्साह था। ऐसे में यहाँ जो दल उतरे हैं चुनावी मैदान में, सभी अपनी अपनी जीत का दावा जरूर कर रहे हैं, लेकिन जनता जनार्दन अपना आशीर्वाद किसे देती है ये 16 अप्रैल को स्पष्ट हो पाएगा। इससे पहले ये जो तस्वीरें हैं ये अपने आप में बहुत कुछ बयां करती हैं। खैरागढ़ उपचुनाव को लेकर ताजा अपडेट बताने के लिए हमारे साथ हमारे संवाददाता आनंद नारायण ओझा भी जुड़ चुके हैं। आनंद, जिस तरह से मतदान का प्रतिशत सामने आए हैं ये बताता है कि कितना ज्यादा उत्साह है और कितनी ज्यादा खुशी से मतदान हुआ है। इस पूरे आज दिन भर के मतदान को लेकर अब तक का क्या अपडेट है आपके पास? किस तरह से मतदान हुआ है, कहां पर कितना मतदान हुआ है, कहां मतदान प्रभावित हुआ है, कहां पर किसने क्या दावे किए?
दिन भर का मतदान का प्रतिशत रहा।
देखिए सनी, अगर बात की जाए खैरागढ़ की तो दिन भर का मतदान का प्रतिशत रहा कि सुबह जो सात बजे मतदान का प्रतिशत बढ़ना शुरू हुआ वो ग्यारह बजे तक तेजी से बढ़ा, यानी लगभग पचास से परसेंट के आसपास मतदान बारह बजे तक जो आंकड़े आए उसमें आ गया। बारह से दो बजे के बीच ना मतदान का जो प्रतिशत था वो कहीं ना कहीं गिरा, क्योंकि धूप तेज हो गया। गंडई इलाके में मतदान लगे होते रहा क्योंकि यहाँ पर धूप और छांव जैसी स्थिति बन रही। तो जैसे जैसे धूप तपन कम हुई तो उस फिर मतदान का प्रतिशत प्रतिशत बढ़ गया। सबसे अधिक साल्हेवारा में यह कहा जा रहा था कि मतदान का प्रतिशत कम होगा, लेकिन एक अचानक जो आंकड़े आए हैं उसमें यह देखा जा रहा है कि लगभग सत्तर परसेंट मतदान साल्हेवारा में हुआ। आदिवासी बेल्ट कहा जाता है, कुछ नक्सल इफेक्टेड इलाका भी कहा जाता है। उसके बाद भी जिस प्रकार से लोगों ने बढ़ चढ़कर इस उपचुनाव में अपना अपनी भागीदारी दी तो उनसे साफ समझ में आ गया कि लोग विकास में सहभागी बनना चाहते हैं। दोनों पार्टियों ने अपने अपने दावे किए थे, वो किसके तरफ जाएंगे ये बाद में हो पाएगा, लेकिन लोगों ने लोकतंत्र के सबसे बड़े त्यौहार इस चुनाव में अपनी सहभागिता दिखाई है।
अब सरकारी आंकड़े आना बाकी है, लेकिन इस प्रकार से कहा जा रहा है कि 75 से 80 फीसदी के पास आसपास मतदान इस आज के चुनाव में हुए हैं। इसमें जिला निर्वाचन अधिकारी क्या आंकड़े जारी करते हैं वो देखने वाली बात होगी, लेकिन दोनों पार्टी और के लोग, बीजेपी और कांग्रेस, उसके अलावा जो अन्य प्रत्याशी है वो लगे रहे और साथ में अन्य लोग भी प्रचार प्रसार करते रहे ताकि लोग मत, मतदान स्थल तक जाएं, अपने मत का प्रतिशत कर एक अच्छे जनप्रतिनिधि, अच्छे विधायक चुने, ताकि विकास, चाहे जिला बनाने की बात हो या फिर सड़क या शिक्षा की बात हो, स्वास्थ्य की बात हो, ये तमाम तरह के दावे हो, इसमें कहीं ना कहीं अवरुद्ध न पैदा हो और नया एक विधायक चुन के आए और आप खैरागढ़ विधानसभा का विकास हो सके। इसलिए लोगों ने आज के चुनाव में अपनी सहभागिता दिखाई है और उसका प्रतिशत दिख रहा है कि आज तक का सबसे अधिक यहाँ पर मतदान का प्रतिशत यहाँ पर कहा जा रहा है। जी सनी।
बिल्कुल, लेकिन जिस तरह से परसेंटेज बढ़ा हुआ है, क्योंकि नक्सल प्रभावित इलाका भी है, ऐसे में अति संवेदनशील और संवेदनशील क्षेत्र भी इसके अंतर्गत आते हैं, यहाँ पर क्या परसेंटेज रहा है, किस तरह की प्रतिक्रिया वोटर्स की तरफ से निकल कर आई है और यहाँ पर जो स्थानीय मुद्दे हैं वो कितने हावी रहे?
देखिए, स्थानीय मुद्दे ही हावी रहे। जिस प्रकार से मुख्यमंत्री भूपेश बघेल साहब आए थे और बोले थे कि आप लोग को नांदगांव जाना पड़ता है तो 80 किलोमीटर 90 किलोमीटर की दूरी पड़ती है, आप लोग आए और अपने नए जिला बनाने में सहभागिता दें, तो उसमें कहीं ना कहीं लोग एक रुझान की ओर बढ़े। वहीं शिवराज सिंह चौहान साहब आए थे, बीजेपी के लोग आए थे, उन्होंने कहा था कि हमारी पार्टी रहेगी तो पहले सड़क पुल पुलिया बनेगा, तो आप उसमें आए, अपना मतदान करें। तो उससे लोगों ने कहीं ना कहीं दोनों पार्टियों के रुझान के प्रति और बात के प्रति आकर्षित हुए। जीतेगा कौन, हारेगा कौन, इसका 16 तारीख को मामला क्लियर हो जाएगा। INH न्यूज कभी दावा नहीं करता कि कौन जीतेगा कौन हारेगा, लेकिन लोगों ने ज, उन जो आए बाहर से लोग, जनप्रतिनिधि या अधिकारियों ने जिस प्रकार से निर्वाचन प्रणाली में सहभागिता दिखाने के लोगों से अपील की, उसका लोगों ने लोगों में एक सकारात्मक सोच पहुंचा और सकारात्मक तरीके से लोग मत, मतदान स्थल पहुंचकर मतदान किए। क्योंकि अचानक जिस प्रकार से 12 से 2 के बीच में, गर्मी के बीच में वहां मत का प्रतिशत गिरा था, तो ये सोचा जाता था कि लोग मतदान करेंगे कि नहीं करेंगे। बकरकट्टा क्षेत्र अति संवेदनशील कहा जाता है। उसके अलावा खैरागढ़ में दो क्षेत्र, दो जो बूथ थे वहां पर सीसीटीवी कुछ देर के लिए बंद हो गया था, तो रिटर्निंग ऑफिसर पहुंच के वहां पर सीसीटीवी चालू करवाए थे।
बिल्कुल, जाहिर तौर पर यह सवाल इसलिए भी महत्वपूर्ण हो जाता है क्योंकि जिला बनाने की बात कही है सीएम ने और इसका भी जाहिर तौर पर प्रभाव पड़ता हुआ दिखाई दे रहा है।
कुछ एक।
बहुत बहुत शुक्रिया आनंद हमारे साथ जुड़ने के लिए। बढ़ते।